हेलो वाइज मेरे नमें साजी सेफी और मेरे चैनल वाइब क्लिक में मैं आप सभी का तही दिल से वाइलकम करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको Realme के सभी डिवाइस के अंदर ऐसे हिडिन फीटर्स के बारे में बताऊंगा जो की हमारी लाइफ के लिए बहुत ज़दा important है जी हाँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप कुछ settings को enable और disable करके अपनी जो privacy होती है आप उसको safe कर सकते हैं दोस्तो आज के इस दौर में आपको पता है कि आज का जो दौर है वो इंटरनेट का दौर है और आज के इस इंटरनेट के दौर में जो हमारी privacy होती है वो बहुत ही ज़दा important हमारे लिए हो जाती है क्यूंकि internet के माध्यम से हमारी जो privacy होती है हमारी जो photos, videos और हमारी जो calls वगरा होती है वो बहुती जल्दी viral हो जाती है यानि की leak हो जाती है तो आप इस तरह की जो परिशानी से किस तरह से बस सकते हैं अपनी privacy को किस तरह से आप जो सुरक्षित रख सकते हैं Realme के fonts के अंदर जी हाँ दोस्तों यहाँ Realme के fonts के अंदर हमें काफी ज़्यादा कमाल के features देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तों यहाँ आज की इस वीडियो में आपको privacy related Realme के जितने भी features हैं उन सभी को आपको बताऊंगा तो चली दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आप अपने Realme के device के अंदर अपनी privacy को protect करना चाहते हैं तो simply आपको करना क्या हुआ आपको अपने Realme के फॉन के अंदर font manager का एक option देखने को मिलेगा तो simply आपको इसे click करना है और जैसी दोस्तों आप इसे click करते हैं इसे click करना है और जैसी दोस्तों आप इसे click करते हैं तो यहां आपको दो option देखने को मिल जाते हैं एक permissions का एक और apps का चलिए खर मैं यहां आपको permissions का जो option है इसको समझा देता हूँ पहले और उसके बाद हम बात करेंगे next के हमें यह settings जो है read call history और यहां आपको write or delete call logs और read IMI number इस तरह के option देखने को मिल जाते हैं और साथी साथ यहां दोस्तों आपको read SMS, read MMS और काफी सारे option देखने को मिल जाते हैं और यहां आपको use camera, record, audio और calls और बाकी के read and write, delete, external storage जाने कि जो आपका memory card है यह उसके बारे में यहां भी आपको एक option देखने को मिल जाता है और साथी साथ यहां आपको और भी धेर सारे option देखने को मिल जाते हैं तो आप इनको बड़े आसानी से और बड़े आराम से सुकून के साथ देख सकते हैं चलिए खर यहां आपको किसी एक option को लेकर आपको सारी बाते समझा देता हूँ जिससे कि आपको यह सारे के सारे option जो है अच्छे से आप manage कर सकें तो चलिए खर यहां हम एक option को ले लेते हैं जैसे for example लिए दोस्तों यहां मैं read call history का option ले लेता हूँ जैसे कि यहां read context में आपको 28 apps का option देखने को मिल जाता है तो दोस्तों यह क्या है और यह किस तरह से यह ऐसा q show हो रहा है अलग-अलग चलिए मैं आपको बदलता हूँ तो यहां simply चलिए मैं read call history के option को choose करता हूँ और जैसी दोस्तों मैं इसको choose करता हूँ तो यहां दोस्तों यहां हमें 5 ऐसी application show हो रही है जो कि हमारे phone की जो call history है उनको read कर रही है जैसे कि flip card है, mute calls है, my geo, paytm और true caller दोस्तों यह 5 application ऐसी हैं जो कि हमारे phone की call history है उसको read कर रही है अब जैसे कि for example लिए जो flip card है अगर यह हमारे phone की call history है तो यह अगर यह read करती है तो यह हमारे लिए अच्छी बात नहीं है क्योंकि हमारी जो privacy है हम किसको phone करते हैं और हमारे पास किसका phone आता है इस तरह की बात हैं अगर कोई third party application access करती है तो यह हमारी privacy के लिए बहुत बड़ा खत्रा है क्योंकि हमारी कोई भी बात कहीं भी leak हो सकती है तो दोस्तों यहां आपको simply करना क्या है यहां आपको हर एक application के सामने एक option देखने को मिलेगा जैसे कि यहां फलाल flip card में ask का option आपको देखने को मिल रहा है और यहां mute call में allow का option देखने को आपको मिल रहा है चलिए खर यहां simply मैं आपको किसी एक application को टच करके आपको बताता हूँ कि यहां आपको और क्या देखने को मिलेगा तो दोस्तों यहां आप किसी भी application को जब टच करते हैं तो यहां आपको तीन option देखने को मिल जाते हैं जिसमां पहला allow का और दूसरा forward का और तीसरा ask का option अब दोस्तों यहां अगर आप पहले option को select कर लेते हैं तो यहां जो flip card है वो आपकी call history है उसको आपसे बिना पूछे यानि आपकी without permission यह हमारी जो call history है उसको access कर लेगी और उसको read भी कर सकती है अगर आप forward का option चूज करते हैं वो हमारी call history को read करने से पहले access करने से पहले हमसे पूछेगी तो दोस्तों यहां मैं आपको बता दूँ कि अगर कोई भी third party application है जिसे आप अच्छे से नहीं जानते हैं या आप उस application चैसे for example के लिए मैं आपको बता दूँ कि जो flip card है इसका जो main purpose होता है वो shopping purpose होता है अब यहां अगर यह हमारी call history को read करती है तो यहां यह हमारे लिए यह अच्छी बात नहीं है तो simply हमें करना क्या है इसको यहां से forward क्लिक करके इसको यहां से जो इसकी read call history की जो permission से इसको disable कर देना है तो दोसो इस तरह से यहां जो भी application आप जिसको application को जैसी चाहे वैसी permission दे सकते हैं मैंने आपको तीनो ही option के बारे में details में समझा दिया चलिए खर यहां आपको अदू में यहां आपको इस तरह से और भी डेट सारे option देखने को मिल जाएंगे जैसे read IMI number तो दोस्तों यहां से आप जितनी भी applications हैं आप इन सभी application में अपने मर्जी से जुन सकते हैं कि किस application को आपको permission देनी है IMI read number यहां read IMI number को करने की और किस application को नहीं तो दोस्तों यहां आपको और भी बहुत ज़्यादा option देखने को वज़ जाते हैं तो कुछ options तो इतने ज़्यादा important हैं जो कि हमारी life को पूरी की पूरी spoil कर सकते हैं बरवात कर सकते हैं जैसे कि यहां for example लिए record audio calls यानि कि दोस्तों अगर यहां हमारी कुछ application ऐसी हैं अगर हम इनको permission देते हैं जैसे कि camera है खेर यह तो चलिए official है इससे कोई problem नहीं बड़ यहां कुछ applications ऐसी हैं जैसे कि kindmaster mode है तो दोस्तों यहां अगर यह application है इसको आगर आप allow की permission देते हैं तो यह application जब चाहे हमारी call history है यानि कि उसको हमारी voice को record कर सकती है और हमारी जो call है उनको record कर सकती है जिससे हमारी जो privacy है उसको बहुत बड़ा खत्रा हो सकता है तो दोस्तों यहां आपको इन सभी option को अच्छे से use समझना है use करना है और आपको अपनी मर्जी से जो भी third party application है उसको permission देनी है जिससे कि आपकी privacy जो है आपको समझा देता हूँ कि आप इसको किस तरह से use कर सकते है तो दोस्तों जब आप apps पे टेच करते हैं तो यहां आपके phone के अंदर जितनी भी applications है वो सारी के सारी आपको इहां इंडिविज्विज्वली शो हो जाएंगी कि flip card के लिए मुझे क्या क्या permission allow करनी है और क्या क्या permission allow नहीं करनी है जैसे कि for example के लिए मैं चाहता हूँ कि flip card जो application है वो हमारे phone की call history है जो भी है हमारे phone को वो access कर सके या न कर सके तो मैं यहां से उसको individually select कर सकता हूँ यानि कि permission दे सकता हूँ और ऐसी contacts, sms जो भी मैं चाहूँ इस flip card को access करने की permission दे सकता हूँ और जिसे चाहूँ जिस option को disable कर सकता हूँ तो जिससे कि यह application जो है अपनी मर्जी से work नहीं करेगी और दोस्तों यह हमारी मर्जी के अनूसार ही work करेगी यानि कि जो हम permission इस application को देते हैं यह cable वही access कर पाएगी इसके अलावा हमारे phone के अंदर कोई भी other option को यह access नहीं कर वाएगी तो दोस्तों यह काफी बढ़ी important और काफी बढ़ी है settings थी जिसने कि हमारी जो privacy है हम उसको protect कर सकते हैं और अपनी life को spoil बारी की बरवाद होने से बचा सकते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था मुझे उम्बीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूल न भूलें तो चलिए फलाल इस वीडियो को finish करते हैं मिलते हैं ऐसी एक और मज़िदार वीडियो के साथ